अरे आओ भाई आओ, इस घर में तुम दोनों का स्वागत है। कितनी सुंदर लग रही हो तुम दोनों ही।
लाजवंती के कहने पर दरवाजे पर खड़ी एक मॉडर्न बहू और एक गवार बहू दोनों ही अंदर आ जाती हैं, जिसके बाद लाजवंती उनसे कहती है,
मेरी दोनों बहू ही बहुत सुंदर हैं, बिल्कुल चांद के जैसी, चमकदार और दमदमी। शुक्रिया माँ जी हमारी इतनी तारीफ करने के लिए। ओह गॉड, गर्मी लग रही है और ऊपर से ये इतना भारी लहंगा। माँ जी अगर आपकी ये बातें खत्म हो गई हों तो मुझे मेरा रूम ही बता दीजिए। I want to take rest. अच्छा बहू, मैं तो खुशी के मारे ये भूल ही गई थी कि तुम दोनों थक गई होगी। चलो तुम दोनों को ही मैं तुम्हारे कमरे दिखा देती हूँ, तुम आराम कर लेना।
लाजवंती इतना बोलकर अपनी दोनों बहुओं को उनके कमरे में छोड़कर आती है, जहां उसकी मॉडर्न बहू उससे कहती है,
माँ जी मेरे लिए कॉफ़ी भिजवा देना, मुझे कॉफ़ी पिए बिना नींद नहीं आती। ठीक है बहू, अभी बनाकर भिजवाती हूँ।
लाजवंती इतना बोलकर वहां से चली जाती है, जिसके बाद वो मनीष के हाथों मॉडर्न बहू को कॉफी उसके कमरे में भिजवा देती है।
Thank God कि तुम आ गए, नहीं तो यहाँ मेरा सर दर्द से आज सिर ही फटने वाला था। ये कॉफ़ी मेरे लिए है ना, लाओ मुझे दे दो।
कनिका कॉफी पीने लगती है। ओहो, अभी से तुम्हारा ये हाल है, आगे जाकर पता ही नहीं तुम्हारा क्या होने वाला है। हाँ? <laughs> अभी तो शादी के बाद की बहुत सारी रस्में रह गई हैं जो कि तुम दोनों को मिलके करनी है।
हट, ये क्या बोल रहे हो तुम? इस शादी के झमेले से ही मैं इतनी ज्यादा परेशान हो चुकी थी और अब ये रस्में रिवाज खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। कब खत्म होगा ये सब?
अरे बाबा मुझे माफ करो, इतनी सी देर में इतने सारे सवाल करने जरूरी थे? हाँ? अरे जो होना होगा हो जाएगा, तुम बस चैन की सांस लेती जाओ और आराम से पैर फैला कर सो जाओ। मनीष के कहने पर कनिका ऐसा ही करती है और आराम से सो जाती है। अगले दिन जैसे ही सवेरा होता है, सास दोनों बहू को अपने पास बुलाती है।
चलो अच्छा है कि मेरी दोनों बहू समय पर तो उठ गई। आज तुम दोनों की पहली रसोई की रस्म है। वैसे तो तुम दोनों को आज मीठे में ही कुछ बनाना था, लेकिन मैं सोच रही थी कि तुम्हारी ये पहली रसोई की रस्म यादगार होनी चाहिए, तो क्यों ना मैं तुम्हें पहले रसोई की रस्म के चलते एक कंपटीशन ही दे दूं। कंपटीशन? कैसा कंपटीशन माँ जी? बस ऐसे ही छोटा सा कंपटीशन। देखते हैं आज तुम दोनों अलग अलग खाना कैसा बनाती हो और कौन खाना ज्यादा स्वादिष्ट बनाएगा और कौन टेम्पररी खाना बनाएगा। दोनों को मैं एक घंटा दे रही हूँ, एक घंटे में तुम्हें कुछ भी अच्छा सा बनाकर लाना है। एक घंटा? एक घंटे में क्या ही होगा माँ जी? अब ये तो तुम्हें ही देखना है कितने समय में क्या होगा। चलो मैं अपने कमरे में जा रही हूँ।
लाजवंती ऐसा कहकर अपने कमरे में चली जाती है, जिसके बाद सबसे पहले तो कनिका रसोई में पहुंच जाती है और गैस चूल्हे के पास सभी मसाले के डिब्बे सामान इकट्ठा करके रख लेती है।
अरे ये क्या देवरानी जी, तुमने तो गैस चूल्हे पर पूरा कब्जा कर लिया, सारे मसाले भी तुमने अपने पास ही रख लिए। अरे मुझे तो कुछ दे दो। अगर मैं तुम्हें सब कुछ दे दूंगी तो फिर मैं रसोई के इस कंपटीशन को कैसे जीतूंगी? आज तो देखना सब मेरे हाथों का बना हुआ खाना खाएंगे और खाना चाटते ही रह जाएंगे।
मॉडर्न बहू बहुत ज्यादा चालाक होती है। वो रसोई में जाकर कब्जा कर लेती है सभी चीजों के ऊपर। अब इधर कनिका के पास कुछ भी नहीं था, ना तो खाना बनाने के लिए मसाले थे, ना ही बर्तन थे और ना ही उसके पास गैस चूल्हा था। अब उसे अपनी पहली रसोई की रस्म को पूरा करने के लिए कोई तो जुगाड़ निकालना ही था। वो थोड़ी देर सोचती है, जिसके बाद वो फौरन घर से बाहर आकर देखती है और घर के आंगन में कई सारी ईंटें लेकर आती है।
चलो शुक्र है मुझे यहाँ पर कुछ तो मिला। अब मैं इन ईंट को ले जाकर चूल्हा बनाऊंगी और उसके ऊपर खाना बनाऊंगी।
फुलवा ईंट लाकर रसोई के अंदर मिट्टी का लेप लगाकर चूल्हा तैयार कर देती है। उसे देखकर कनिका उससे कहती है,
ये क्या तुमने रसोई में ये क्या बना कर रख दिया? दिखाई नहीं दे रहा, इसे मिट्टी का चूल्हा कहते हैं। आज मैं मिट्टी के चूल्हे पर खाना बनाऊंगी, लेकिन मेरे पास तो कोई बर्तन ही नहीं है। सुनो देवरानी जी, कुछ बर्तन मुझे दे दो। मुझे माफ करो, मेरे पास तुम्हें देने के लिए कोई बर्तन नहीं है।
फुलवा ये सुनकर चुप हो जाती है। फिर वो सोचती है कि क्यों ना वो मिट्टी से खुद के लिए बर्तन ही बना ले। ऐसा सोचकर फुलवा घर के बाहर आंगन में आती है और आंगन में पड़ी मिट्टी को इकट्ठा करके वो उस मिट्टी के बर्तन को तैयार करती है और उन्हें धूप में सूखने के लिए रख देती है।
जब तक ये बर्तन धूप में सूखेंगे तब तक मैं अपने बाकी खाने की तैयारी कर लेती हूँ।
फुलवा ऐसा कहकर अपने खाने की तैयारी में लग जाती है। वो सब्जियां काटती है और आटा भी गूंथ कर रखती है। तो वहीं दूसरी तरफ वो सिलबट्टे का इस्तेमाल करके अपनी सब्जी के लिए मसाला तैयार करती है।
बहुत मेहनत लग रही है सिलबट्टे पर मसाला पीसने में। काश कि तुम भी दहेज में ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन लेकर आती जैसे मेरे पास है ये मसाला पीसने की मशीन, तो तुम्हें इतनी दिक्कत ना होती। कोई बात नहीं देवरानी जी, सिलबट्टे के मसाले में भी बहुत स्वाद आने वाला है।
फुलवा ऐसा कहकर दोबारा आंगन में जाती है और मिट्टी के बर्तनों को देखती है। वो पूरी तरह सूख चुके थे। वहीं दूसरी तरफ उसे आंगन में सूखे पेड़ नजर आते हैं। वो उन्हें तोड़कर उनकी लकड़ियों को इकट्ठा करती है और रसोई में लेकर आती है, जहां वो लकड़ियों को मिट्टी के चूल्हे के अंदर लगाती है और जुगाड़ से चूल्हा जला लेती है।
चलो चूल्हा तो जल गया, अब मुझे खाना बनाना शुरू करना चाहिए।
इस तरह फुलवा मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाना शुरू कर देती है, लेकिन चूल्हा जलने की वजह से पूरी रसोई के अंदर काला धुआं धुआं हो जाता है।
<laughs> अरे ये तुमने क्या कर दिया, पूरी रसोई में धुआं धुआं कर दिया। ये काला धुआं मेरी नाक में लग रहा है, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मुझे घुटन हो रही है।
अरे ऐसी भी कोई बड़ी बात नहीं है, थोड़ा सा धुआं ही तो है। एक काम करो, तुम बाहर चली जाओ।
फुलवा ये कहने पर कनिका फौरन रसोई से बाहर आ जाती है। उसके खांसने की आवाज से लाजवंती अपने कमरे से बाहर आती है और उसकी ये हालत देखकर कहती है,
अरे बहू आराम से, क्या हुआ तुम्हें इस तरह इतनी जोर से क्यों खांसी आ रही है?
तभी लाजवंती रसोई की तरफ देखती है। रसोई के अंदर से काला धुआं निकल रहा होता है।
हे भगवान बहू, तुमने ये क्या कर दिया? पहले दिन पर ही रसोई के अंदर आग लगा दी है, कितना धुआं निकल रहा है।
तभी लाजवंती की बहू फुलवा जो जुगाड़ लगाकर खाना बनाकर रसोई से बाहर आती है और खाने की टेबल पर अपना देसी खाना बनाकर रख देती है।
माँ जी अच्छा हुआ आप सही समय पर आई हो। देखो मैं आपके लिए देसी चटनी और घी की रोटी के साथ रायता भी बनाई हूँ, वो भी जीरे के तड़के के साथ। चलिए खाकर बताइए कैसा है। बहू पहले तू घर के सभी खिड़की दरवाजे खोल, ये जितना भी धुआं है ये जल्दी से जल्दी बाहर जाना चाहिए, नहीं तो मैं बाहर नहीं आने वाली।
लाजवंती के कहने पर फुलवा सभी खिड़की दरवाजे खोल देती है और थोड़ी ही देर में सारा धुआं बाहर निकल जाता है, जिसके बाद कनिका रसोई में जाती है और अपना मॉडर्न खाना बनाकर बाहर लेकर आती है। उसने नूडल्स के साथ चिली पोटैटो बनाए थे जो देखने में बस टेम्परेरी ही नजर आ रहे थे।
अब तुम दोनों ने खाना तैयार कर ही लिया है तो मैं खा कर भी देख लेती हूँ कि तुमने कैसा खाना बनाया है।
लाजवंती ऐसा कहकर दोनों का खाना खाकर देखती है, लेकिन लाजवंती को जुगाड़ू बहू के हाथों का खाना बहुत स्वादिष्ट लगता है।
अरे वाह बहू, तुमने तो बहुत स्वादिष्ट खाना बनाया है, वो भी सिलबट्टे के बर्तन में, और ये और भी ज्यादा स्वादिष्ट लग रहा है। लेकिन कनिका बहू, तुम्हारे हाथों का मॉडर्न खाना ये मुझे पसंद नहीं आया। अरे ये तो बाहर से खरीद कर खाने में भी ठीक है, घर में तो तुम्हें साधारण खाना ही बनाना चाहिए था, क्योंकि तुमने इसे भी सही से नहीं बनाया। माँ जी मुझे खाना बनाना नहीं आता, मुझे माफ़ कर दीजिए। मैं हर एक चीज़ का बहुत अच्छे से इस्तेमाल करती हूँ, फिर भी खाने में वो स्वाद नहीं आया जो आना चाहिए था। आज से घर में खाना फुलवा बहू बनाएगी और तुम घर के बाकी के काम देखोगी।
लाजवंती के कहने पर कनिका घर के काम देखती है और फुलवा रसोई संभालती है, लेकिन फुलवा के जुगाड़ की वजह से लाजवंती को बहुत परेशानी उठानी पड़ती है। एक दिन जब वो रसोई में पानी पीने आती है तो वो रसोई की हालत देखकर कहती है,
हे भगवान जी, ये रसोई में क्या हो गया? चारों तरफ काला काला धुआं ही जमा हुआ है। अभी कुछ दिन पहले ही तो मैं अपनी रसोई की रेनोवेशन करवाई थी, कितनी सुंदर लगती थी मेरी रसोई, अब तो ये काले धुएं से पूरी बर्बाद हो गई है।
लाजवंती को अपनी रसोई देखकर बहुत दुख होता है। वहीं दूसरी तरफ रसोई के अलावा कभी-कभी जब वो मिट्टी के बर्तन में खाना खा रही होती है तो वो बर्तन भी टूट कर गिर जाते हैं।
अरे ये क्या, ये बर्तन तो टूट गए हैं। और रुकिए माँ जी, मैं आपको दूसरे बर्तन में खाना डाल देती हूँ।
फुलवा अपनी सास को दूसरे बर्तन में खाना डालकर दे देती है। ऐसे ही वो खाना खाकर सो जाती है। अगले दिन जब सवेरा होता है, फिर से फुलवा रसोई में खाना चूल्हे पर ही बना रही होती है, जिससे चारों तरफ घर में काला धुआं ही धुआं हो जाता है।
अरे फुलवा बहू, मैंने तुझे कितनी बार समझाया, जब इस घर के अंदर गैस चूल्हा है तो उसे इस्तेमाल किया कर। तेरे इस काले धुएं से पूरा घर काला होता जा रहा है।
इन सभी परेशानियों से परेशान होकर लाजवंती फिर से एक फैसला लेती है और इस बार वो मॉडर्न बहू को फुलवा के जुगाड़ खत्म करके उसे रसोई की चीजों का इस्तेमाल करना सिखवाती है। तो वहीं जुगाड़ू बहू अपनी जेठानी को देख देख कर स्वादिष्ट खाना बनाना सीख लेती है, जिसके बाद अब दोनों अब बिना चीजों को खराब किए अच्छा खाना बनाती हैं और सभी को खिलाती हैं। क्या आप भी खाना बनाते समय अलग-अलग तरह के जुगाड़ करते हैं? हाँ, कमेंट करके जरूर बताइएगा।